दागलपूर प्रदान डाग घर परिसार में मौजुद हैं और यहां पर अज लंबे समय से प्रतिक्छा की जा रही थी दागलपूर रिजनल करेले की ये पिछले चार वर्सों से लगातार इसका इंतजार किया जा रहा था शिलानियास होने के लिए लेकिन आज घड़ी अंत अज लगा और इस तरीके से भी कारेक्रम को संपन कराने की प्रक्रिया की गई तो उसमें हम आज बात करेंगे कि भागलपूर पूरूवी प्रचेत्र जो और इसके डांक निदे सकते स्री पवन कुमार जैसे कि क्या कुछ इससे लाब मिल सकेगा लोगो भागलपूर के तो मैं आप सबको बढाया देना चाहता हूँ आप सबका धन्यवाद करना चाहता हूँ जिन्होंने इतना महत्व प्रदान किया इस कारेक्रम को और जैसा कि आपने स्वयम ही बोला है कि लंबे अर्शे से इस कर्याले के सिलन्यास का इंतजार हो रहा था और आज अंतताव घड़ी आही गई इतने संकटों के बावजूद भी तो लाब जैसा कि हमारे जो मुख्यती थी थे विधान पारसद महोदय ने पहले ही सपष्ट किया था और बहुत कुछ इसकी और इंगित किया था कि 18 जीले इससे प्रभावित होंगे वहाँ पे सासन को सुशासन की करते हैं उनको कई सेवाओं के लिए दूर का सफर तय करके पटना जाना होता था सायद उन समस्याओं से उन्हें नियात मिलेगा सायद क्या यकिनन उन्हें मिलेगा ही तो कई तरह की और जो सेवाएं हम बड़े से बड़े पोस्ट अपिसों में दे रहे हैं और जो नई अधिकारी बैठेंगे तो उनका ध्यान उस और भी जाएगा तो जाहिरे तोर पर इस रूप में भागलपूर की जनता को भागलपूर के छेत्र को और उस पूरे परिछेत्र को लाब मिलेगा जी बताया कि अठारज जिले के जो भी डांक करमी है डांक वीभाग से जुड़े है जो ही अधिकारी है अठारज जिले की जनता उन सबों को इस रिजिनल कारियाले कर लाब मिलेगा और हम इस पर जानते हैं कि लगातार जो पिछले कुछ समय से प्रयास कर रहे थे कि करने में हम लोग को बहुत कम समय लगेंगा आम जनता को कम समय लगेगा और पतना आने जाने का चकर से चुटकारा मिलेगा और याथ हो यहीं कि हम इसमें 2 साल करीब-करिब लगने वाले हैं तो पतना जाने के जंजर से लोगों को छुटकारा मिलेगा, डांक विवाग के अधिकारियों को छटकारा मिलेगा, किसी भी छोटे वड़े कारे के लिए जो परतमान में लगातार पटना जाने के लिए मजबूर होना पड़ता है, तो इन सभी समस्याओं से राहत मिल सकेगी, भागलपूर में रिजिनल कारेयले की इस्तिलानयास होने से भागलपूर के डांक कर्मियों के साथ लोगों में भी काफी उस्सा है, और हम इसके आप देख सकते हैं कि लगतार यहां कितने भारी संख्या में यहां पर हलाकी यहां कोरोना माहौल चल रहा है, इसको लेकर के काफी कुछ ध्यान कई जग कि भागलपूर